एक तारीख से 27 फरवरी तक लगातार कार सेवक, विश्व हिंदू परिषद के वो कार्यकर्ता, वो माताएँ बहनें, वो बड़े बुज़ुर्ग जो लगातार इस अभियान में जुड़े हुए हैं कि राम मंदिर का भव्य से भव्य निर्माण हो और उसके लिए लोगों को जागरूक किया जाए। इसी का एक जीता जागता उदाहरण आप मेरे पीछे देख सकते हैं। ये वो माताएँ बहनें हैं जो अपने घरों में टाइम इतनी बाउंडेशन उनके पास होती है, टाइम उनके पास होता नहीं है, वो अपने घरों के काम निपटाने में पूरे दिन खप जाती हैं उसमें। मगर आज इसके बाद भी उन्होंने अपना टाइम निकाला और ये देखिए, ये गांधीनगर के अंदर राम मंदिर निर्माण के लिए अभियान चलाया जा रहा है, ये उसका एक पार्ट है और ये लोग लगातार इस एरिए में आज स्कूटी रैली निकाल रहे हैं। बाइक रैली आपने बहुत देखी होगी, गाड़ी की रैलियाँ बहुत देखी होगी, मगर ये देखिए, ये लोग यहाँ पे स्कूटी यहाँ पे रैली निकाल रहे हैं और आप खुद देख सकते हैं।
भगवान श्री राम का भव्य मंदिर इस समय बनने की पूरी पूरी प्लानिंग चल रही है। उस पे कार्य प्रारंभ हो चुका है और उसका शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। अयोध्या में पिछले 500 वर्षों से जिस भव्य मंदिर की निर्माण की प्रक्रिया के लिए लोगों ने अपनी आहुति दी, अपने प्राणों की बलिदान दिया, उन सब के बाद आखिर 500 साल बाद ही सही, मगर हिंदुओं को उनके इष्ट देव, उनके पूजनीय भगवान राम का भव्य मंदिर अब बनता हुआ दिख रहा है और आने वाले कुछ सालों में यह भव्य मंदिर बन के तैयार हो जाएगा। इसी को लेके एक फरवरी से लेके 27 फरवरी तक पूरे देश में निधि संचय या निधि एकत्रित करने के लिए एक जगह जगह इस तरीके के प्रोग्राम आयोजित हो रहे हैं, जिसमें लोगों को प्रेरित किया जा रहा है, चाहे वह जुलूस के द्वारा हो, चाहे वह रैलियों के द्वारा हो, चाहे वह कार रैली हो, चाहे लोगों के घर जा जाके निधि संचय का यह आयोजन किया जा रहा है। उससे इनका एक लक्ष्य साफ है कि ज़्यादा से ज़्यादा हर व्यक्ति का इसमें योगदान हो, चाहे वह एक रुपये का हो, दस रुपये का हो, सौ रुपये का हो या एक हजार या उससे ज़्यादा लाखों का हो, मगर सबका इसमें कुछ ना कुछ योगदान जरूर हो। ऐसा ही नज़ारा गांधीनगर में भी देखने को मिला। आपने रैलियां तो बहुत देखी होंगी, कार रैली हो, बाइक रैली हो, जुलूस हो या बड़े-बड़े आयोजन हो, मगर ऐसा कम ही आपने देखा होगा कि महिलाओं द्वारा अपने सभी काम को छोड़ के, अपने सभी काम को जल्दी से जल्दी खत्म करके इस तरीके की रैली निकाली जा रही हो।
जी हाँ, यह गांधीनगर में हुआ है और यह गांधीनगर, कैलाश नगर, गीता कॉलोनी, खुरेजी और लक्ष्मी नगर में इस तरीके की रैली देखने को मिली। यहाँ के सभी संगठनों ने मिलके, आरएसएस हो, बजरंग दल हो या विश्व हिंदू परिषद हो, ऐसे सभी संगठनों ने मिलके इस रैली का आयोजन किया। और इसकी खासियत यह रैली कि यहाँ महिलाओं का जोश और उमंग देखने लायक था। महिलाओं ने पूरे रास्ते लोगों को जागरूक किया, स्कूटी रैली निकाली, स्कूटी रैली निकाल के लोगों को जागृत किया। ऐसा कम ही होता है कि महिलाएं इस तरीके से बाहर आके लोगों को प्रेरित करें, लोगों को जागृत करें और ऐसा देखने को गांधीनगर में इस बार मिला है। लोगों ने यहाँ पे महिलाओं की इस हिम्मत की दाद दी और उनके इस काम को बहुत सराहा। महिलाओं ने भी अपना पूरा जोश और दमखम दिखाया और उन्होंने अपनी स्कूटी रैली निकाल के पूरे एरिया में पूरा एरिया भगवामय कर दिया, राममय कर दिया। जगह जगह जय श्री राम, अयोध्या में मंदिर बनेगा और रामलला हम आएंगे, मंदिर भव्य बनाएंगे, ऐसे नारों और जयकारों से पूरा गांधीनगर, कैलाश नगर, गीता कॉलोनी, खुरेजी और लक्ष्मी नगर गूंज उठा। महिलाओं की यह हिम्मत देख के, यह जोश देख के हर आदमी इनकी तारीफ करे बिना रह नहीं पाया। आप खुद देखिए, बाइक रैली, स्कूटर रैलियों के अलावा आपने स्कूटी रैली और वो भी दिल्ली में खासकर इस तरीके का जोश, इस तरीके के उमंग महिलाओं में कम ही देखा होगा। और यह जीता जागता उदाहरण है गांधीनगर के मेन मार्केट का। गांधीनगर का सोमवार का दिन था। हालांकि गांधीनगर सोमवार को मार्केट बंद रहती है और शायद यही सोच के यहाँ प्लान भी किया गया था, यहाँ पे मार्केट में भीड़ ना हो, वो मारामारी या वो दिक्कतें ना हो जो आए दिन यहाँ होती है, इन्हीं सबको दिमाग में और मन में रख के यह प्लानिंग की गई थी। सोमवार का दिन था, सोमवार के दिन यहाँ छुट्टी होती है और उसके बाद ऐसी भव्य रैली निकाल के महिलाओं ने अपना जोश, अपनी हिम्मत की यहाँ पे लोगों को लोहा मनवाया। आप खुद देखिए, महिलाओं का जोश देखने लायक था और उन्होंने जय श्री राम, जय श्री राम और रामलला हम आएंगे, मंदिर भव्य बनाएंगे, ऐसे नारों से इस पूरे एरिया को एक भक्तिमय कर दिया। भीड़ देखिए, जोश देखिए, उमंग देखिए, जगह जगह जय श्री राम के नारे लगे और इनकी इस हिम्मत की जितनी भी तारीफ की जाए, जितना भी इस आयोजन की लोगों ने तारीफ की है वह कम है, क्योंकि ऐसा आयोजन अगर महिलाएं करती हैं, अपने सारे काम, अपने सारी चीजें छोड़ के वह रोड पे निकलती हैं, इस तरीके के जुलूस, प्रदर्शन या ऐसी रैलियां निकालती हैं, तो जाहिर सी बात है उनकी भी तारीफ बनती है।
इन महिलाओं से लोगों ने सीख ली और उन्होंने भी कहा कि अगर यह इस तरीके के आयोजन कर सकते हैं तो हमें इनका सहयोग करना चाहिए और हमसे जो भी बन पड़ेगा, चाहे वह कितना भी हो, हमारी अपनी जितनी भी इच्छा होगी, जितना भी हमारा सहयोग होगा, हम इसमें ज़रूर करेंगे और हम महिलाओं को इस तरीके से इस रैली का जो भी सपोर्ट हो सकता है हम करेंगे। इसकी पूरे एरिया में तारीफ हो रही है और इन महिलाओं का जगह जगह लोगों ने स्वागत किया। लोगों ने उनकी इस हिम्मत की दाज दी और उनके इस काम को बहुत ज़्यादा सराहा जा रहा है।